2013 के आईपीएल में फिक्सिंग का एक बहुत बड़ा केस सामने आता है जिसमें कुछ लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है और इस अरेस्ट में तीन प्लेयर्स भी थे जिनका नाम था Sreesanth, Ankit Chauhan और ajeeth chandila. और इन सब में से सबसे फेमस प्लेयर थे Sreesanth, जो कि एक नहीं दो दो वर्ल्ड कप विनिंग टीम्स का पार्ट थे। शायद बहुत ही कम लोगों को इस बारे में पता है, 2013 के फिक्सिंग स्कैंडल में चेन्नई सुपर किंग्स भी इन्वॉल्व थी, इसीलिए Ms dhoni पे भी भयंकर एलिगेशंस लगे थे। और जब Ms dhoni से इस फिक्सिंग से रिलेटेड सवाल पूछे गए तो वो बिल्कुल चुप थे, उन्होंने एक भी सवाल का रिप्लाई ही नहीं दिया।
No, let him answer. It, it is, he's the captain of India.
One minute.
He's the captain of India.
One minute. This is not related to Champions Trophy.
Yeah, right. I'm asking about the crisis that the Indian cricket team is going through right now.
Uh, before starting the to- yeah, next question, please.
कई लोगों ने ये मान लिया कि Ms dhoni अगर चुप हैं तो वो पक्का गलत ही होंगे, और इसीलिए आज भी आप कई लोगों को ऐसे देखोगे जो कहते हैं कि Ms dhoni एक नंबर के फिक्सर है। तो आज हम इसी केस की डिटेल्स में जाएँगे और सिर्फ Ms dhoni ही नहीं, कौन इन्वॉल्व था और कौन इन्वॉल्व नहीं था, हम सारी बातें करेंगे। कहानी शुरू होती है एक टॉप सीक्रेट क्लासिफाइड फाइल से जो कि दिल्ली पुलिस को पहुंचाई जाती है, जिसके बाद एक एफआईआर की जाती है जिसमें लिखा होता है कि कुछ बुकीज यानी सट्टेबाज कुछ मैच फिक्सर्स के साथ मिले हुए हैं, और सिर्फ इतना ही नहीं कुछ टीम मेंबर्स भी इसमें मिले हुए हैं, और वो टीम मेंबर्स थे Sreesanth, Ankit Chauhan और ajeeth chandila. पुलिस का ये कहना था कि इस Match Fixing में जो प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं वो कुछ सिग्नल्स देने वाले हैं, और जो सिग्नल होंगे वो कुछ इस टाइप के होंगे, wrist watch, wrist band, neck chain, towel, कोई ऐसी चीज जो कि कैमरा पे आसानी से नजर आ सके। तो 5 मई 2013 को एक मैच होता है Pune Warriors versus Rajasthan Royals, और इसमें पहले ही डिसाइड हो रखा था कि ajeeth chandila अपने स्पेल के दूसरे ओवर में 14 रन देंगे। और आप अगर उनकी बॉलिंग देखोगे ना उस मैच में तो आपको भी थोड़ा बहुत सस्पिशन तो जागेगा।
He's just strained down that leg side, Chandila. He's got to get that line right with the putt, with the four.
यहाँ तक कि कमेंटेटर को भी मेंशन करना पड़ता है कि वो बहुत खराब बॉलिंग कर रहे हैं।
Not bowling very well here, Chandila.
और इन सब में प्रॉब्लम ये हुई कि ajeeth chandila अपना प्री डिटरमाइंड सिग्नल देना ही भूल गए। अब बिना सिग्नल के सट्टेबाज पैसे लगाएँगे कैसे, इसीलिए वो इस मैच पे सट्टा नहीं लगा पाए थे। अगला मैच होता है 9 मई 2013 को, जो कि राजस्थान और पंजाब के बीच में होता है। इस मैच में नंबर आता है Sreesanth का, जो कि अपने स्पेल के दूसरे ओवर में अपने ट्राउजर में टावल लगा के बॉलिंग करते हैं। और Sreesanth ने जब अपना पहला ओवर फेंका था उसमें उन्होंने कोई भी टावल नहीं पहना था। आप इस वीडियो में भी देख सकते हो उन्होंने अपने पहले ओवर में ऐसा कोई भी टावल नहीं लगा रखा है। पुलिस का ये कहना था कि उन्होंने अपने दूसरे ओवर से पहले खूब सारा वार्म अप किया, स्ट्रेच किया, यानी आराम से सट्टेबाजों को टाइम मिल सके, सिग्नल देखने का टाइम मिल सके, जिसके बाद उन्होंने उस ओवर में 13 रन दिए। और अगला और आखिरी मैच होता है 15 मई 2013 को, जो कि राजस्थान रॉयल्स और मुंबई इंडियंस के बीच में होता है। इस मैच में दोबारा से ajeeth chandila की इन्वॉल्वमेंट आ जाती है, क्योंकि वही मोटिवेट करते हैं Ankit Chauhan को इस चीज के लिए कि ताकि वो एक खराब ओवर डाल सके 60 लाख रुपए के लिए। और उनके सेकेंड ओवर में उन्होंने पहली बॉल पे एक छक्का खाया, फिर दूसरी बॉल पे 2 रन आए और फिर तीसरी बॉल पे उन्होंने एक और छक्का खाया।
Pulled away and all the way from Glenn Maxwell.
Don't bother running after that one.
और इन सब के बाद ही पुलिस होटल पहुंच जाती है जहां ये प्लेयर्स रुके होते हैं और उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। टोटल देखा जाए तो 14 लोगों को अरेस्ट किया जाता है और पुलिस को उनकी सर्च में 51 मोबाइल फोन्स, 5 लैपटॉप, एक रिकॉर्डिंग मशीन और भी बहुत सारी चीजें मिलती हैं। और इन सारे अरेस्ट में एक बहुत बड़ा नाम होता है राज कुंद्रा, जो कि को ओनर होते हैं RR के। अब अरेस्ट एक और इंसान का होता है और वो है विंदु दारा सिंह। विंदु दारा सिंह बुकीज के साथ टच में थे और वो खुद भी सट्टेबाजी में इन्वॉल्व थे। अब विंदु दारा सिंह की इन्वॉल्वमेंट देखी गई थी गुरुनाथ मयप्पन के साथ। गुरुनाथ मयप्पन इस पूरे के पूरे केस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, तो आप इसको याद रखना। गुरुनाथ मयप्पन दामाद होते हैं किसके? श्रीनिवासन के, जो कि CSK के ओनर हैं। तो जब गुरुनाथ मयप्पन का भी नाम आता है तो उनको भी अरेस्ट किया जाता है ऑफ कोर्स। पर CSK के ओनर सीधा सीधा बोल देते हैं कि हमारा उनसे कोई लेना देना है ही नहीं। पर सच्चाई है कि मयप्पन को टीम प्रिंसिपल माना जाता था CSK का और उनकी बहुत अच्छी खासी इन्वॉल्वमेंट थी CSK में, और साथ ही साथ उनका dhoni के साथ भी उठना बैठना था। अब क्योंकि मयप्पन कल्प्रिट थे और वो dhoni के दोस्त थे तो लोगों ने dhoni पे भी उंगली उठाना शुरू कर दिया और इसके अलावा विंदु दारा सिंह भी उनके दोस्त थे, जिसकी वजह से चीजें और भी ज्यादा एस्केलेट हो गई।
पिछले दिनों साक्षी dhoni की तस्वीरें विंदु दारा सिंह के साथ दिखी थीं। विंदु फिक्सिंग के जाल में फंसे हुए हैं। आरोप है कि उन्होंने चेन्नई के मैच पर सट्टा लगाया था और लगवाया भी था। विंदु का दावा है कि वो dhoni और साक्षी को करीब से जानते हैं, जिसके बाद से ये तस्वीरें कई सवाल उठाने लगीं।
अब यहाँ तक की कहानी आपको न्यूज वाले बताएंगे, इसके आगे की कहानी आपको कोई नहीं बताता। MS dhoni ने एक 100 करोड़ का डिफेमेशन केस फाइल किया था ये सारे मीडिया हाउसेस के खिलाफ जो कि उनके बारे में गलत गलत खबर फैला रहे थे, और इसी चक्कर में एक आईपीएस ऑफिसर को भी 15 दिन तक जेल में रहना पड़ा था। यहाँ एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी है जिसकी बहुत ज्यादा मेरे पास प्रूफ नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूँ। माना यह जाता था कि ये पुलिस वगैरह वाले जानबूझ के बड़े बड़े प्लेयर्स का नाम लेते थे क्योंकि इनकी रिटायरमेंट किए जा रही थी, तो इनको एक हाई नोट पे रिटायर होना था, बड़ा नाम करना था, इसीलिए उन लोगों ने ऐसे बड़े बड़े नाम लेना शुरू कर दिया। और यही प्रॉब्लम है, dhoni ने कुछ किया नहीं बट फिर भी लोग उनको फिक्सर बोलने लगे क्योंकि उनके नाम से फेम आता है, टीआरपी आती है। ऑब्वियसली इसीलिए मैंने भी उनको थंबनेल में रखा है क्योंकि उससे व्यूज आते हैं। बट कम से कम मैं आपको सच तो बता रहा हूँ इस पूरे कहानी के पीछे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल हमें राहुल द्रविड़ के केस में भी देखने को मिलता है। अब राहुल द्रविड़ की टीम राजस्थान रॉयल्स में से 3 प्लेयर्स को अरेस्ट किया गया था, पर राहुल द्रविड़ ने क्लियरली बोला कि अगर उनको पता होता कि वो कोई ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो वो उनको कभी टीम में सेलेक्ट ही नहीं करते। और पुलिस ऑफिसर ने भी क्लियरली बोला था कि द्रविड़ के ऊपर कोई भी उंगली नहीं उठनी चाहिए। यहाँ तक कि पुलिस वालों ने तो उनको अपने पुलिस स्टेशन भी नहीं बुलाया था ताकि उनका नाम ना खराब हो, बल्कि वो खुद उनके घर जाके बहुत आराम से इत्मीनान से उनसे सवाल जवाब किया था। तो वही बात है, dhoni बहुत बड़ा नाम है, इसीलिए उनके ऊपर उंगली उठाना बहुत आसान होता है। और इस फिक्सिंग की असली कहानी MS dhoni या प्लेयर्स में छुपी हुई नहीं है, इसके असली कल्प्रिट हैं श्रीनिवासन और बीसीसीआई। अब हुआ क्या कि इतने बड़े स्कैंडल के बाद कुछ लोगों ने बोला कि अब हमारी यहाँ जगह नहीं बनती है, हमारे रहते इतनी बड़ी चीज हो गई तो हम लोगों को रिजाइन कर देना चाहिए। और इसीलिए बीसीसीआई के सेक्रेटरी ने, उनके ट्रेजरर ने अपनी पोजीशन से स्टेप डाउन कर दिया। यहाँ तक कि आईपीएल के चेयरमैन राजीव शुक्ला ने भी अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दिया। पर श्रीनिवासन अलग ही दुनिया से थे। उन्होंने कहा कि मैं रिजाइन तो कर दूंगा, लेकिन इसके लिए उन्होंने तीन शर्तें रखी जिसके बाद उनको दोबारा प्रेसिडेंट बनाना पड़ेगा। आप घमंड देखो इस आदमी का, इतनी बड़ी गलती भी कर दी और कह रहे हैं कि भाई मैं शर्तें भी रखूंगा, वो भी मेरे ही हिसाब से। वाह। और इनकी तीन शर्तें आप सुनो। पहला कहते हैं कि अगर मैं क्लीन बाहर आ गया, मुझ पे अगर कोई एलिगेशन प्रूव नहीं हुआ तो मुझे वापस से प्रेसिडेंट बना देना। दूसरी शर्त यह थी कि जब उनके ऊपर केस चल रहा है उस दौरान भी उनको आईसीसी की सारी मीटिंग्स अटेंड करने दी जाए। और तीसरी शर्त यह थी कि जो सेक्रेटरी और ट्रेजरर जिन्होंने अभी रिजाइन किया वो दोबारा से पैनल में नहीं आ सकते। यार ये चीज मेरे समझ के बाहर है कि श्रीनिवासन इंडिया सीमेंट्स के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और वो CSK के ओनर हैं, जिसका लॉजिक बनता है उनके पास पैसा है तो उनके पास टीम है, पर बीसीसीआई से उनका क्या लेना देना और बीसीसीआई में उनके पास इतनी पावर कैसे है कि बीसीसीआई के सामने भाई शर्तें रख दे रहे हैं, वो भी तीन तीन। इसीलिए बीसीसीआई की और टीम इंडिया की हालत आज इतनी बुरी है। और अच्छा यही होगा कि क्रिकेटर लोग बीसीसीआई को हैंडल करें। कहानी में वापस आते हैं जहां दो मेंबर्स का एक पैनल बनाया जाता है और ये दोनों लोगों को बीसीसीआई खुद ही अपॉइंट करती है और ये पैनल राज कुंद्रा को और मयप्पन को क्लीन चिट दे देता है। मतलब मैंने चोरी करी, मैं ही जज हूं और मैं ही ये बता दे रहा हूं कि भाई मैंने चोरी नहीं करी है। वाह। पर जब बॉम्बे हाई कोर्ट इस केस को देखती है तो उनकी जितनी भी फाइंडिंग्स होती है बीसीसीआई की उसको नेग्लेक्ट कर देती है, डिसमिस कर देती है। और वो तो यहां तक भी बोलते हैं कि इन्होंने जो अभी किया है वो इलीगल है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और कोर्ट के हिसाब से कम से कम तीन लोगों का पैनल होना चाहिए। और अभी भी बीसीसीआई मानने वालों में से तो है नहीं, तो वो लोग गए सुप्रीम कोर्ट के पास ये सोच के कि भाई सुप्रीम कोर्ट वाले हमारी कुछ मदद कर देंगे, पर सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी जो अपील थी उसको रिजेक्ट कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट के भी पैनल ने ये देखा कि मयप्पन एक्चुअली गिल्टी है सट्टेबाजी में, बेटिंग में। और सिर्फ इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी बोला कि मयप्पन एक टीम ऑफिशियल है। इन लोगों ने जुगाड़ पता है क्या ढूंढा था, इन लोगों ने बोला था कि मयप्पन एक क्रिकेट एंथुजियास्ट है, पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला बिल्कुल भी नहीं, वो एक टीम ऑफिशियल है और उनका बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है टीम के अंदर। इन सब के बाद सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट में ये देखा गया कि श्रीनिवासन ना ही बेटिंग में ना ही फिक्सिंग में इन्वॉल्व थे। अब आप लोग शायद मुझे ये बोलो कि भैया अगर वो इन्वॉल्व नहीं था तो तू इतने देर से उसे गरिया क्यों रहा है। बात यह है कि भले ही ये फिक्सिंग में इन्वॉल्व नहीं थे, पर श्रीनिवासन और चार और बीसीसीआई के ऑफिशियल्स, उनको पता था कि क्या गलत हुआ है और उन्हें इसे कैसे ठीक करना चाहिए, पर सारे रूल्स पता होते हुए भी उन लोगों ने उस चीज को ठीक नहीं किया बल्कि छुपाने की कोशिश करी। सुप्रीम कोर्ट ने तो यहां तक बोला कि आईपीएल के जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है सुंदर रमन, वो एक बुकी को जानते थे और उन्होंने एक ही आईपीएल सीजन में उस बुकी से आठ बार कांटेक्ट किया है। ऑफ कोर्स ये कोई कोइंसिडेंस तो हो नहीं सकता, पर बीसीसीआई कहां मानने वालों में से थी। बीसीसीआई ने इन सारे एलिगेशंस को बिल्कुल ही गलत बोल दिया और यहां तक कि सुंदर रमन के ऊपर भी जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला उसको भी उन्होंने नहीं माना। और श्रीनिवासन अभी भी सुप्रीम कोर्ट को बोल रहे हैं कि भाई प्लीज मुझे बीसीसीआई का प्रेसिडेंट बना दो। ये आदमी कितना भूखा है पावर का, क्यों बनना है बीसीसीआई का प्रेसिडेंट, इससे हमें पता चलता है कि बीसीसीआई में कितना पॉलिटिक्स है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि चलो श्रीनिवासन भाई आप ये समझा दो कि आप CSK के ओनर और बीसीसीआई के ऑफिस बेरर हो, तो इन दोनों चीजों से आपका क्या लेना देना है।
आप जरा इस लॉजिक को समझो, अगर CSK में कुछ गलत होता है तो बीसीसीआई इसको देखेगी, और CSK के ओनर भी श्रीनिवासन है और बीसीसीआई के टॉप पे भी श्रीनिवासन है, तो अगर CSK में कुछ गलत होता है तो वो उसको छुपाएंगे ही ना, इसीलिए उनका बीसीसीआई से दूर रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए ही सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई को एक म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी बोला था, जिसका मतलब ये कि सारे के सारे यहाँ पे चोर हैं, पर सारे एक दूसरे की चोरी छुपा लेते हैं। बीसीसीआई अभी भी सुप्रीम कोर्ट के प्रपोजल को अपोज करते हुए बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट को बीसीसीआई और आईपीएल के रूल्स के हिसाब से चलना पड़ेगा। एक सेकंड लो और इस बात को कॉम्प्रिहेंड करो, बीसीसीआई सुप्रीम कोर्ट को कह रहा है कि भाई हमारे रूल्स के हिसाब से चलो। सोचो आप, जो लोग सुप्रीम कोर्ट को ऐसे बोल सकते हैं वो हमारे प्लेयर्स का क्या ही हाल करते होंगे। और ऑफकोर्स सुप्रीम कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट है, फाइनली उन्होंने अपना जजमेंट दे दिया और उन्होंने ये बोला कि बीसीसीआई को बिल्कुल फ्रेश इलेक्शंस कराने पड़ेंगे और श्रीनिवासन उसमें पार्ट नहीं ले सकते। बीसीसीआई ने गुरुनाथ मयप्पन और राज कुंद्रा पर लाइफ बैन लगा दिया और इन सब में सबसे बड़ा डिसीजन CSK और राजस्थान रॉयल्स दोनों को दो साल के लिए बैन कर दिया गया। तो यानी 2013 में जो सट्टेबाजी हुई वो केस दो साल तक 2015 तक चला और फिर 2015 में CSK और RR को बैन कर दिया गया, जिसकी वजह से वो दो साल तक 2017 तक बैन रहे। अच्छा, एक और सवाल लोगों का ये आता है कि यार सट्टेबाजी में प्रॉब्लम क्या है? सोच भाई, अगर मैं और तू एक साथ बैठे हैं और हम दोनों सट्टा लगा रहे हैं तो प्रॉब्लम क्या है? देखो यार, वो चीज बिल्कुल अलग है, बट ये अगर इस लेवल के सट्टेबाजी होती है, इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि यहाँ पे जो पैसा यूज किया जाता है वो मनी लॉन्ड्रिंग में भी यूज किया जा सकता है। यहाँ तक कि अंडरवर्ल्ड के लोग भी ये तरीका यूज करते हैं अपने पैसे को डिस्ट्रीब्यूट करवाने के लिए। और ऐसा ही कुछ एलिगेशन Sreesanth पे भी लगा था कि उनका लेना देना दाऊद इब्राहिम के साथ है। कोर्ट क्लियर कट सीधा सीधा सवाल पूछता है कि क्या आपके पास कोई एविडेंस है कि Sreesanth दाऊद के साथ इन्वॉल्व है? तो वो बोलते हैं बिल्कुल भी नहीं, हमारे पास कोई भी एविडेंस ऐसा है ही नहीं। इसीलिए ही इन तीनों ही प्लेयर्स की जो कहानी है उस स्कैंडल के बाद वो बिल्कुल ही अलग है। कोर्ट ने ये क्लियर कट बोल दिया कि इनके ऊपर कोई क्रिमिनल केस आप नहीं लगा सकते हो। तो इन तीनों प्लेयर्स पे दो टाइप के केस लगे थे, एक तो क्रिमिनल वाला केस जो कि पूरी तरीके से क्लियर हो गया, ये लोग ऐसा नहीं कर रहे थे। अब जानते हैं कि इनके स्पॉट फिक्सिंग वाले का एंड रिजल्ट क्या निकला। Ankit Chauhan पूरी तरीके से ब्रेकडाउन हो गए थे और उन्होंने ये मान भी लिया था कि उन्होंने स्पॉट फिक्सिंग की है। और Ankit Chauhan ने यह भी बोला कि उन्होंने स्पॉट फिक्सिंग ajeeth chandila के कहने पे की, पर खुद ajeeth chandila ने यह बात कभी भी नहीं मानी। Sreesanth के लॉयर ने हमेशा बोला कि उन्होंने कुछ नहीं किया है, बट Sreesanth ने पुलिस के सामने ये मान लिया था कि वो इन्वॉल्व थे। पर बाद में उन्होंने बीसीसीआई को एक लेटर लिखा जहां पे उन्होंने बोला कि वो किसी भी ऐसे फिक्सिंग वगैरह में इन्वॉल्व नहीं थे। उन्होंने ये भी कहा कि पुलिस ने उनको बहुत ज्यादा हरास किया था, इसीलिए उनको उस समय वो कन्फेस करना पड़ गया। और बाद में Sreesanth का बैन भी काफी कम करके सिर्फ सात साल तक का कर दिया गया था। और आज तक भी Sreesanth बिल्कुल भी ये नहीं मानते कि वो ऐसी किसी चीज में इन्वॉल्व थे। तो ये थी 2013 के स्पॉट फिक्सिंग की कहानी शुरू से लेकर एंड तक। अब इन प्लेयर्स के साथ सही हुआ या गलत हुआ, इसमें आपका क्या ओपिनियन है, कमेंट्स में लिख के जरूर बताओ।